हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Gayurani vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। क्या आपके बच्चे भी सब्जियां नहीं खाते हैं? तो उन्हें सब्जियां खिलाने के लिए सबसे अच्छा तरीका है। तो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले मैंने यहाँ पर इडली का बैटर बनाया है, उस घोल को मैं यहाँ पे ले लूँगी। मैंने चावल और दाल को भिगो करके इसे अच्छे से पीस करके रात भर फर्मेंट होने के लिए छोड़ दिया था। तो यहाँ पर हमारा इडली का बैटर अच्छी तरीके से तैयार है। इसे मैंने एक बार अच्छे से फेंट लिया है। इडली का जो बैटर होता है वो ना ज़्यादा पतला होना चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी बीट, एक कटोरी हरा मटर। तो अभी का सीज़न है तो आपको हरे मटर आसानी से मिल जाएंगे, बीट भी मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। जब पानी हल्का सा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें अपने मटर को डाल देंगे और मटर को हल्का सा बॉईल होने के लिए रखेंगे, जिससे कि इसके जो छिलके हैं वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और जब आप इसे ग्राइंड करो तो बहुत ही अच्छे से एकदम पेस्ट की तरह बन जाए। तो इन्हें हम एक प्लेट में निकाल करके रख लेंगे। तो इसी पानी में मैंने यहाँ पर अपने बीट को भी डाल करके अच्छे से हल्का सा सॉफ्ट कर लिया है। पानी में डालने से आपका बीट का कलर छूटेगा, लेकिन आपको इसे हल्का सा सॉफ्ट होने के लिए पकाना है, जिससे कि आपका जो बीट का पेस्ट बनेगा वो बहुत ही अच्छे से एकदम बारीक बनेगा। तो यहाँ पर मैंने बीट को भी अच्छे से एक प्लेट में निकाल करके ठंडा होने के लिए रख दिया था। तो जब हमारे बीट और मटर हल्का सा ठंडा हो जाएंगे तब हम इसे मिक्सर जार में डाल करके पीस लेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर अपने मटर को अच्छे से डाल करके इसे पीस लिया है। फ्रेंड्स, आप चाहो तो मटर बीट की जगह पर आप गाजर भी यूज़ कर सकते हो या फिर आप कोई भी हरी सब्जी ऐसे यूज़ कर सकते हो। तो हरी सब्जी को पहले आपको हल्का सा बॉईल करना है, उसके बाद ही आप उसका पेस्ट बनाएंगे तो आपकी हरी सब्जी का पेस्ट बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर अपने हमने मटर को अच्छे से पीस लिया है। अब हम उसी मिक्सर जार में अपने बीट को भी डाल करके अच्छे से पीस लेंगे। एकदम बारीक पेस्ट की तरह आपको इसे पीस लेना है। तो यहाँ पर हमारा बीट भी अच्छे से पीस करके तैयार हो चुका है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक छोटी कटोरी में इडली का बैटर निकाल लिया है। इसमें मैं एक कटोरी में मैं बीट को मिलाऊंगी और अच्छे से इसमें मिक्स कर दूंगी। तो जैसे ही आप चावल के आटे में बीट डालोगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से आपके बच्चे बहुत ही पसंद करेंगे कलरफुल इडली खाने में। उन्हें इडली भी पसंद आएगी और साथ ही साथ उन्हें न्यूट्रिशन भी मिलेगा। तो इस तरीके से आप अपने बच्चों को सब्जियां खिला सकते हो, सबसे अच्छा तरीका है। तो यहाँ पर मैंने बीट को अच्छे से चावल के आटे में मिक्स कर दिया है। अब मैंने दूसरी कटोरी में थोड़ा सा इडली के बैटर को ले लिया है। इसमें मैं डालूंगी अपने पीसे हुए मटर को। तो मटर को यहाँ पर डालने के बाद मैंने इसमें अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। इस तरीके से अगर आप बच्चों को दोगे तो बच्चे बहुत ही आसानी से और पसंद से खा लेंगे। आप चाहो तो इसे लंच बॉक्स में के लिए बना करके बच्चों को दे सकते हो, बहुत ही पसंद से खाएंगे। तो यहाँ पर मैंने मटर को अच्छे से चावल के आटे में मिक्स करके रख दिया है।
यहाँ पर मैंने एक चम्मच बीट के पेस्ट को बचा लिया था, उसमें मैं डालूँगी दो चम्मच चावल के आटे को डाल करके इसे अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद ये बहुत ही अच्छा सा एकदम कलर आ जाएगा इसमें, एकदम डार्क कलर। तो इसे हम साइड में अब रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने इडली स्टैंड लिया, इसमें अच्छे से हम ऑयल लगाएंगे। तो ऑयल लगाने से क्या होगा कि आपकी जो इडली है वो अच्छे से निकल जाएगी बिना टूटे हुए। तो हल्का हल्का सा ऑयल हम सारे इडली स्टैंड में लगा देंगे। तो अब मैं यहाँ पर इडली के बैटर को यहाँ पर डालूंगी अच्छे से। तो यहाँ पर मैंने जो मटर वाला इडली का बैटर तैयार किया है उसे मैं एक स्टैंड में डालूंगी अच्छे तरीके से। तो ध्यान रखिए कि आपको इडली का घोल को ज़्यादा डालना नहीं है, आप हल्का हल्का सा डालें, वो खुद ही फैल जाएगा। डालने के बाद इस तरीके से इडली स्टैंड को आपको टैप टैप कर देना, जिससे कि घोल चारों ओर अच्छे से फैल जाए। दूसरे स्टैंड में मैंने यहाँ पर जो बीट का इडली बैटर बना करके तैयार किया उसे मैं यहाँ पर डाल दूँगी। तो इस वाले इडली स्टैंड में मैंने अपना बैटर को अच्छे से डाल दिया है। दूसरा इडली स्टैंड मैंने लिया, उसमें मैंने पहले एक चम्मच पिंक वाले इडली बैटर डाला, उसके ऊपर से मैंने ग्रीन वाला इडली बैटर को डाला, जिससे कि दो कलर का इडली बन करके तैयार होगा। तो जो मैंने डार्क कलर का बैटर बना करके तैयार किया था उसे मैंने एक पॉलीथीन में डाल करके अच्छे से उसको रबड़ से बंद कर दिया है और इस तरीके से मैं एक स्माइली बना करके तैयार कर लूँगी, जिससे कि बच्चे को काफ़ी पसंद आता है ऐसे देख करके खाने में। तो दोनों इडली पे मैं इसी तरीके से अच्छे से एकदम इमोजी बना दूँगी, जिससे कि बच्चे काफ़ी पसंद से खाएंगे। तो इस तरीके से अगर आप बना करके देते हो तो वो बच्चे अच्छे से खा लेते हैं, जिससे कि उन्हें टेस्ट और हेल्थ दोनों उनका बना रहेगा। तो इधर मैंने इडली स्टैंड में पानी को डाल करके गर्म होने के लिए रख दिया था। तो जैसे ही हमारा पानी गर्म हो जाएगा तो हम अपने इडली स्टैंड को इसके ऊपर डाल देंगे और इसे ढक्कन लगा करके 20 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। जैसे ही 20 मिनट कंप्लीट हो जाएगा हम अपने गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अपना इडली को निकाल करके साइड में रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही हम इसे निकालेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी परफेक्ट इडली बन करके तैयार है, खिली खिली एकदम बहुत ही अच्छी सी टेस्टी सी। तो इस तरीके से आप बच्चों को बना करके दें, बच्चे बहुत ही पसंद से खाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी इडली कितनी ज़्यादा अच्छी परफेक्ट बनी है, एकदम खिली खिली Spongy Idli बनी है। आप देख सकते हो कितनी जालीदार बन करके तैयार हुई है। इस तरीके से आप बना सकते हो। अगर आपको Idli better की रेसिपी चाहिए तो मेरे पिछले वीडियो में मैंने डाला है, तो आप जा कर के वहाँ से परफेक्ट Idli better kaise banate hain आप उसकी रेसिपी देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप लोगों को रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। मेरे चैनल पर इसी तरीके से सिंपल तरीके से आपको रेसिपीज़ बनाना बताया जाएगा, जिसे देखकर आप आसानी से सीख सकते हो। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें।